नमस्कार, आज हम रुसो के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम रुसो के सामान्य परिचय, उसका मानव स्वभाव और प्राकृतिक अवस्था के बारे में देखेंगे। रुसो का जन्म सन 1712 में निर्धन आइजक नामक घड़ीसाज के यहाँ जेनेवा में हुआ। जन्म के समय ही माता का देहांत हो गया और पिता ने पुत्र को अपने दुर्व्यसनों का साथी बना लिया। इस प्रकार जन्म से ही वह उपेक्षित और स्नेहहीन रहा। लगभग चौदह वर्ष की अल्प अवस्था में ही रुसो को एक कठोर संगतराश खुदाई का काम करने वाले के पास काम करना पड़ा, जो उसके साथ बड़ा ही पाशविक व्यवहार करता था। वहाँ रुसो को पेट भरने के लिए केवल कठोर परिश्रम ही नहीं करना पड़ा, बल्कि उसने चोरी करने और झूठ बोलने की कला भी सीखी। आखिर अपने मालिक से तंग आकर रुसो घर से भाग निकला, तब उसकी आयु मात्र सोलह वर्ष थी। जीवन के अगले कुछ वर्ष रुसो ने फ्रांस में आवारागर्दी में बिताए। वह न केवल बुरी संगति में पड़ गया, बल्कि उसका स्वभाव ऐसा बन गया कि वह हमेशा वर्तमान में ही रहता था। न भूतकाल के लिए पछताता था और न भविष्य के लिए ही कोई चिंता करता था। बाजारू औरतों के साथ उसके प्रेम संबंध चले, किंतु ये संबंध स्थायी मैत्री का रूप कभी नहीं ले सके। पेरिस में उसका मित्रवर्ग उसे आर्थिक सहायता देता रहा। वह मजदूरों की गंदी बस्तियों में जीवन यापन करने लगा। जीवन भर वह अविवाहित ही रहा, किंतु उसके अवैध संबंध सदा बने रहे। उसने वेनिस में फ्रेंच दूतालय में नौकरी भी मिली, किंतु अपने खराब मिजाज के कारण उसे पदच्युत होना पड़ा। आवारा, प्रतिपादित और पीड़ित होने पर भी रुसो बहुत करीब से जीवन के हर पहलू को देखता रहा। धर्म के संबंध में रुसो अस्थिर रहा। उसने कभी कैथोलिक धर्म को अपनाया तो कभी प्रोटेस्टेंट मत को। इतना सब होने के बाद आखिर उसके भाग्य ने पलटा खाया। सन सत्रह सौ उनचास में उसने एक प्रतियोगिता का समाचार पढ़ा। प्रतियोगिता का विषय था has the revival of the science and the arts help to purify और टू करप्ट मोरल्स। रुसो ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया, उसे प्रथम पुरस्कार मिला। अपने निबंध में बिल्कुल मौलिक और सनसनीखेज विचार प्रकट करते हुए उसने लिखा कि विज्ञान तथा कला की तथाकथित प्रगति से ही सभ्यता का ह्रास, नैतिकता का विनाश और चरित्र का पतन हुआ। अब रुसो एकाएक ही प्रसिद्ध हो गया। पेरिस के साहित्यिक क्षेत्रों में उसे सम्मान मिला, किंतु उसने भद्र समाज और धनाढ्य महिलाओं के संसर्ग में लौटने की कोशिश नहीं की। अब रुसो सुप्त साहित्यिक प्रतिभा और बौद्धिक चेतना जागृत हो गई। अब लिखना ही उसका व्यवसाय और जीवन बन गया। सन सत्रह सौ चौवन में उसने डिजोन की विद्यापीठ पर एक अन्य निबंध प्रतियोगिता में भाग लिया, जिसका विषय था मनुष्य में विषमता उत्पन्न होने का क्या कारण है, क्या प्राकृतिक कानून इसका समर्थन करता है। यद्यपि रुसो कोई पुरस्कार नहीं जीत सका, तथापि उसके संपत्ति और तत्कालीन फ्रांस के कृत्रिम जीवन पर कठोर प्रहार किए। सन उन्नीस सौ चौवन में रुसो पुनः जेनेवा में गया, जहां कैथोलिक प्रोटेस्टेंट बन गया और उसे फिर से जेनेवा की गणतंत्र नागरिकता दे दी गई। कुछ समय बाद रुसो पुनः पेरिस चला गया। विख्यात लेखिका मदाम एपिने द्वारा पेरिस के निकट मॉन्टेरी मेरेंसी में रुसो के लिए निवास और भोजन की व्यवस्था की गई। और तब जीवन से दूर प्रकृति की गोद में रहते हुए रुसो ने लोक, नोवेल हॉबिस और the Emile social contract नामक विख्यात ग्रंथों की रचना की, जिसने उसका नाम चारों ओर फैला दिया। इमाइल ग्रंथ ने तो फ्रांस में क्रांति सी उत्पन्न कर दी थी। उसके क्रांतिकारी विचारकों ने शासक और पादरी क्रुद्ध हो गए। सन सत्रह सौ बासठ में उसकी गिरफ्तारी का आदेश निकाला गया। रुसो ने पेरिस छोड़ दिया और जीवन के अन्य सोलह वर्ष खाना बदोश के रूप में बिताया। उसका श्वास गिरता रहा, किंतु लेखन कार्य करता रहा। प्राण रक्षा के लिए वह जर्मनी, इंग्लैंड आदि देशों में भटकता रहा। सत्रह सौ छियासठ में इंग्लैंड की में दार्शनिक ह्यूम ने उसे शरण दी, जहां बर्क भी उसका मित्र बन गया, लेकिन रुसो के मित्र उसकी अभिमानशीलता सहन नहीं कर सके। अतः मित्रों के प्रति शंकालु होकर रुसो पुनः गुप्त रूप से फ्रांस भाग गया। ह्यूम अपने प्रभावशाली मित्रों की सहायता से यह व्यवस्था कर दी कि रुसो को बंदी बनाने की आज्ञा क्रियान्वित न की जाए। अतः जीवन के शेष ग्यारह वर्ष पेरिस में ही व्यतीत करते हुए उसने कॉन्फ्रेंस, डायलॉग तथा रिवर्स ग्रंथों का निर्माण किया। दो जुलाई 1779 को छियासठ वर्ष की आयु में वह चल बसा। विचारों के इतिहास में ऐसे व्यक्ति की खोज पाना कठिन है जिसने इतने अर्ध सत्यों के बावजूद मानव जाति पर इतना गहरा प्रभाव डाला जितना कि रुसो ने। रुसो ने सत्रह सौ उनचास में पहला लेख लिखा और सत्रह सौ चौवन में दूसरा निबंध लिखा। अपने जीवन काल में उसने कुछ ऐसे ग्रंथों का प्रणयन किया जिसके कारण वह अमर हो गया। An introduction to polity economy की रचना की और उसने सत्रह सौ बासठ में सुविख्यात ग्रंथ सोशल कॉन्ट्रैक्ट प्रकाशित किया, जिसमें उसने राजदर्शन संबंधी गंभीर विचारों की विवेचना की। इसी वर्ष the Emile ग्रंथ प्रकाशन में आया, जिसने शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति उत्पन्न कर दी। इसी ग्रंथ के कारण रुसो को प्रोग्रेसिव एजुकेशन का जनक माना जाता है। अपने जीवन के अंतिम वर्षों में उसने अपनी आत्मकथा कॉन्फेशन, डायलॉग और रिवर्स का प्रणयन किया। आइए अब देखते हैं <coughs> सॉरी रुसो का मानव स्वभाव।
मानव स्वभाव के संबंध में रुसो के विचार प्लेटो तथा लोक के अधिक निकट हैं। उसके अनुसार मनुष्य स्वभावतः सदाशय और अच्छा होता है। वह मनुष्य को स्वभावतः भोला मानता है, जिसे किसी बात की चिंता नहीं है। उसका जीवन यापन प्रकृति की विश्रामदायिनी गोद में होता है। संसार में पाए जाने वाले भ्रष्टता, भ्रष्टाचार, दुष्टता आदि गलत व भ्रष्ट सामाजिक संस्थाओं की उत्पत्ति है। मनुष्य के पतन के लिए भ्रष्ट दूषित सामाजिक संस्थाएँ दोषी हैं। मनुष्य स्वभाव से बुरा नहीं होता, किंतु भ्रष्ट कला के कारण बुरा बन जाता है। अपने विचारों को सिद्ध करने के लिए रुसो मानव स्वभाव की दो मौलिक नियामक प्रवृत्तियाँ बताता है। पहला है आत्मप्रेम अथवा आत्मरक्षा की भावना, जिसकी वह कभी नष्ट हो गया होता है। मानव स्वभाव निर्माण में दूसरी सहायक प्रवृत्ति है सहानुभूति अथवा परस्पर सहायता की भावना, जो सभी मनुष्य में पाई जाती है। और जो मनुष्य जीवधारी सृष्टि का सामान्य गुण है, इसके कारण ही जीवन संग्राम इतना कठिन प्रतीत नहीं होता। ये सभी भावनाएँ शुभ हैं, इसलिए स्वभावतः व्यक्ति को अच्छा ही माना जाना चाहिए। रुसो का कहना है कि मनुष्य की उपरोक्त दोनों मूलभूत भावनाओं में कभी-कभी संघर्ष होना स्वाभाविक है। पारिवारिक हित की कामना कभी-कभी ऐसे कार्यों की मांग करती है जो समाज के हितों में तालमेल नहीं बैठा सकते। चूँकि ये दोनों भावनाएँ पूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं की जा सकती हैं, अतः व्यक्ति समझौता करने के लिए तैयार होता है। आत्मरक्षा और परमार्थ के कार्यों में संघर्ष होने से पैदा होने वाली नई समस्या का समाधान समझौतावादी प्रवृत्ति से ही करना चाहता है। इस प्रकार के समझौते में एक नवीन भावना उत्पन्न होती है जिसे अंतःकरण कॉन्सोनेंस कहते हैं। अंतःकरण प्रकृति का उपहार है। यह केवल एक नैतिक शक्ति, नैतिक मार्गदर्शक ही नहीं है। मार्गदर्शन के लिए व्यक्ति को विवेक नामक स्वयं में विकसित होने वाली एक शक्ति पर निर्भर रहना पड़ता है। विवेक व्यक्ति को यह सिखाता है कि उसे क्या करना चाहिए। विवेक व्यक्ति का नैतिक पथ प्रदर्शक है और अंतःकरण उसको उस मार्ग पर प्रेरित करता है। और रुसो इस तरह कहते हैं कि आत्मरक्षा एवं सहानुभूति इन दोनों भावनाओं में सामंजस्य और अन्य भावनाओं के विकास करने और अंतःकरण तथा विवेक दोनों का सहयोग होता है। रुसो ने विवेक की अपेक्षा अंतःकरण को अधिक महत्व इसलिए दिया कि उस युग में अंतःकरण की बहुत उपेक्षा की जा रही थी। अंतःकरण पर इतना अधिक बल देने के कारण ही उसे विवेक विरोधी एवं रोमांटिक कह दिया गया। वास्तव में रुसो ने विवेक पर बड़े आक्षेप किए। उसने कला एवं विज्ञान का विरोध करके इसके स्थान पर सद्भावना और श्रद्धा को प्रतिष्ठित किया। उसके अनुसार यह भयानक है क्योंकि वह श्रद्धा को कम करती है। विज्ञान विनाशक है क्योंकि वह विश्वास को नष्ट करता है और विवेक बुरा है क्योंकि वह नैतिक सहज ज्ञान के विरोध में तर्क वितर्क को प्रधानता देता है। किंतु व्यक्ति के प्रति उसका विरोध पूर्णतः अथवा निर्मम नहीं है। वह मानव व्यक्तित्व के विकास में विवेक को उचित स्थान प्रदान करता है। हाँ, उसे असीम अधिकार नहीं देता। उसका आत्मप्रेम दंभ में परिवर्तित होता है। अतः शुभ एवं तात्विक बने रहने के लिए दंभ का परित्याग कर देना आवश्यक है। व्यक्ति को दंभ के चुंगल में नहीं फंसने देना चाहिए। रुसो की प्राकृतिक अवस्था। रुसो द्वारा चित्रित मानव स्वभाव की व्याख्या के बाद उसके द्वारा वर्णित प्राकृतिक अवस्था को भी समझना बड़ा सुगम होगा। उसकी प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य प्रकृति की गोद में स्वच्छंदता पूर्वक जीवन यापन करता था। यह अवस्था भय और चिंता से मुक्त थी। प्राकृतिक अवस्था में रुसो का मनुष्य भला असभ्य नोबल सेवाज था, जो प्रारंभिक सरलता और सुखपूर्ण रीति से जीवन बसर करता था। वह स्वतंत्र, संतुष्ट, आत्मतुष्ट, स्वस्थ व निर्भर था। उसे न तो साथियों की आवश्यकता थी और न समाज के व्यक्तियों की वह दुख देना चाहता था। उसकी सहज वृत्ति व सहानुभूति की भावना ने ही उसे दूसरों के साथ बाँध रखा था। वह न तो सही को जानता था और न ही गलत को। वह गुण और अवगुण की सब भावनाओं से अछूता था। उस दशा में केवल नैसर्गिक शक्तियों से युक्त था, बुद्धि या विवेक की करतूतों का अभाव था। प्राकृतिक अवस्था में ऊंच नीच तथा तेरे मेरे का कोई भाव नहीं था। व्यक्ति स्वयं अपना लीडर होता था, वह आत्मनिर्भर होता था। सभ्यता का विकास न होने से उसकी आवश्यकताएँ बहुत कम थी और वह प्रकृति के माध्यम से सहज पूरी हो जाती थी। अतः वस्तुओं के प्रति ममत्व की भावना और संपत्ति का उदय उस समय नहीं हुआ था। ज्ञान विज्ञान, कला, विद्या आदि का विकास भी नहीं हुआ था। मनुष्य अपने वर्तमान में ही संतुष्ट था, उसे भविष्य के लिए संचय की चिंता नहीं थी। प्रकृति का यह व्यवहार व्यक्ति के व्यवहार को नियंत्रित करता था कि अपने हितों को देखो, दूसरों की कम से कम चिंता करो। रुसो की प्राकृतिक अवस्था वाला समाज सभ्यता के प्रभाव से सर्वथा मुक्त था। वह समाज प्रसन्नता का इच्छुक था और जिसमें सामाजिक नियम और सामाजिक संस्थाओं का बिल्कुल प्रभाव न था। रुसो की प्राकृतिक अवस्था ऐसे स्वर्णिम युग की अवस्था थी जिसमें नियंत्रणों से मुक्त व्यक्ति एक भोले निर्दोष पक्षी की तरह प्राकृतिक सौंदर्य का उपभोग करता हुआ मस्ती से स्वच्छंदता पूर्वक विचरण करता था। उसलिए जंगली कहना आसान था क्योंकि वह पहाड़ी जंगलों में ही अधिवास करता था, लेकिन जंगली होते हुए भी वह सज्जन तथा नेक था। वस्तुएँ सर्वसुलभ थी और स्पर्धा नाम न था, इसलिए युद्ध का भी कोई स्थान नहीं था। मेरे और तेरे का भेद न रखते हुए उस युग में मनुष्य को बुद्धिहीन भले ही कहे, पर वह चरित्रहीन और भ्रष्ट नहीं था, सादगी उसका गुण था और भोलापन उसका जीवन था। किंतु स्वर्णिम युग धीरे धीरे छिन्न भिन्न हो गया। प्राकृतिक दशा की अवस्थाएँ चिरकाल तक स्थायी न रह सकी। रुसो की प्राकृतिक दशा को नष्ट करने के लिए दो तत्व उत्पन्न हुए, एक तो जनसंख्या और दूसरा था तर्क का उदय। जनसंख्या की वृद्धि से आर्थिक विकास तेजी से होने लगा। सरलता प्राकृतिक प्रसन्नता से प्रारंभिक जीवन का लोप हुआ। संपत्ति का अवबोध हुआ और मनुष्यों में व्यक्तिगत संपत्ति बनाने की इच्छा उत्पन्न हुई। परिवारजक की तरह स्वच्छंद घूमने वाले वनचरी ने एक हिस्से पर अपना अधिकार सहज, स्नेह या अस्थायी आवास की तरह जमाया। धीरे धीरे वह स्थान स्थायी आवास बन गया। आने वाली संतानों तथा परिवार के सदस्यों के लिए वह एक निश्चित आश्रम या विश्राम स्थल हो गया। दूसरे सदस्यों ने जो निश्चल थे, व्यक्ति विशेष के इस अधिकार को निसंकोच अपना लिया। वाद विवाद तथा प्रतिरोध उनकी प्रकृति से परे था। जनसंख्या की वृद्धि के साथ साथ यह प्रक्रिया और बढ़ गई। परिवार और संपत्ति की व्याख्या घर कर गई। अब विषमता का जन्म हुआ। मानवीय समानता खत्म होने लगी। मनुष्य से मनुष्य ने मेरे और तेरे के भाव से सोचना आरंभ कर दिया, जिसने निजी संपत्ति की व्यवस्था का श्री गणेश हुआ। रुसो के अनुसार वह प्रथम मनुष्य ही नागरिक समाज का वास्तविक संस्थापक था, जिसने भूमि के एक टुकड़े को घेर लेने के बाद यह कहा कि यह मेरा है और उसी समय समाज का निर्माण हुआ, जब अन्य लोगों ने उसका देखी देखी स्थानों और वस्तुओं को अपना समझना प्रारंभ कर दिया। इस विचार की संपूर्ण विधि को डनिंग कहते हैं कि कृषि और विद्युत धातु विषयक कहलाने की खोज हो गई और इन्हें लागू करने में आदमियों को एक दूसरे की सहायता की आवश्यकता थी। सहयोग का प्रादुर्भाव हुआ और उसमें मनुष्य की विभिन्न योजनाओं का बल मिला और इस प्रकार अनिवार्य परिणाम अर्थात आधुनिक समाज के निर्माण की तैयारी हो गई। अपेक्षाकृत बलवान आदमी अधिक मात्रा में काम करता था, किंतु दस्तकार को अधिक अंश मिलता था। इस तरह धनी और निर्धन का भेद उत्पन्न हुआ, जो असमानता के स्रोतों का जनक है। अब एक विकृत सी सारी दशा पर छा गई। मनुष्य सहज सुख शांति से हाथ को खो बैठा, जीवन कुलसित हो उठा। रुसो ने प्राकृतिक अवस्था के तीन प्रकार माने हैं। सबसे पहले आदिम प्राकृतिक अवस्था थी, उस समय मनुष्य निपट जंगली था। फिर मध्यवर्ती प्राकृतिक अवस्था आई, तब असमानता का प्रारंभ हुआ और संचयवृत्ति बढ़ गई। तत्पश्चात दमन व अत्याचार की पोषिका अत्यंत अवस्था आई और जो असहनीय थी और मनुष्य की गति बुरे से सर्वनाश की ओर हो गई।
इस कुचक्र को रोकने के लिए ही सामाजिक संविदा, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की अवतारणा हुई। इसी समय मनुष्य प्रकृति की ओर बैक टू द नेचर लौटने का नारा दिया। राइट कहते हैं कि हम प्रारंभ का परित्याग कर सकते हैं, दूसरे शब्दों में तुलना करना छोड़कर केवल अपने ही कार्य में लगे रह सकते हैं। हम बहुत सी कल्पनात्मक इच्छाओं का परित्याग करके अपने स्वरूप को पुनः प्राप्त कर सकते हैं और और अधिक विनम्र हो सकते हैं, अपनी आत्मा को प्राप्त कर सकते हैं। एक शब्द में हम प्रकृति की ओर लौट सकते हैं। इस प्रसिद्ध वाक्य का अर्थ यही है, बैक टू the nature. रुसो ने हमें सभ्यता की समस्त देनों का परित्याग करके पूर्व राज्य की अवस्था में नहीं ले जाना चाहता था, अपितु प्राकृतिक दशा को आदर्श अवस्था तक पहुंचाना चाहता था। वह जानता था कि समाज में आगे बढ़ते हुए रथ को पीछे लौटना संभव नहीं है, पर साथ ही वह प्रकृति सुलभ सौंदर्य, सरलता और सहानुभूति का उपासक है। विवेक तथा तार्किक बुद्धि को वह प्रकृति के प्रतिकूल मानता है। रूसो का नेचुरल मैन वह आदर्श है जिसको विकास करते करते हमें प्राप्त करना है। हमें एक ऐसे प्रतिष्ठान की आवश्यकता है जो व्यक्तियों और संस्थाओं का पुनर्निर्माण करेगी। रूसो ने प्राकृतिक दशा के बारे में यह दावा नहीं किया कि निश्चित रूप से कभी किसी जगह वैसी दशा रही होगी। वर्तमान या अनुमान से वह उस दशा की कल्पना करता है। अपने विचारों में आगे चलकर वह संशोधन परिवर्तन करता है, जिससे कई असंगतियां पैदा होती हैं। लेकिन रूसो स्वयं कहता है कि मैं पक्षपात या पूर्वाग्रह की बजाय विरोधाभास का प्रेमी हूँ। Thank you.